ये साइंटिस्ट अपनी चेयर पर बैठा हुआ था, लेकिन तभी इसके सामने से सारी चीजें हवा में झूलने लगती हैं और इसकी चेयर भी हवा में उठ जाती है। फिर ये अपने मुंह से कुछ बड़बड़ाता है और अचानक बेहोश हो जाता है। दरअसल यह अपने शरीर की आत्मा को प्राचीन जीवों से जोड़ रहा था। फिर तभी पास में स्थित म्यूजियम में पड़ा अंडा क्रैक होता है, जिसके अंदर से एक जीव की आंख दिखती है और तभी इधर से उस साइंटिस्ट की भी आंखें खुल जाती है। अब साइंटिस्ट को उस पक्षी की आंखों से सब कुछ दिखने लग जाता है और वो पक्षी की आवाजें निकालने लगता है और ये पक्षी भी इधर आवाजें निकालने लगता है। फिर वो अंडे को तोड़कर बाहर आ जाता है। अब जो जो हरकत साइंटिस्ट कर रहा था वैसे ही वो जीव भी करने लगता है। फिर कुछ ही देर में वो जीव उड़ना सीख जाता है और म्यूजियम की छत को तोड़कर उससे बाहर उठ जाता है। फिर हमें रास्ते में चलती हुई एक गाड़ी दिखती है, जिसके अंदर एक आदमी और औरत आपस में रोमांस कर रहे थे, लेकिन तभी वहाँ पर उड़ता हुआ वो जीव भी आ जाता है जो गाड़ी के शीशे को फोड़ देता है और इधर इनके सारे रोमांस का कचरा हो जाता है। फिर वो जीव उनकी गाड़ी के ऊपर आकर बैठ जाता है और अपनी चोंच से गाड़ी की छत को फाड़ देता है। फिर वो गाड़ी को उठाकर ब्रिज से नीचे गिरा देता है, जिसके बाद वो सीधा उड़ता हुआ साइंटिस्ट के पास पहुंच जाता है।